तो आखिर में जिसका डर था वही हुआ है और बहुत जल्दी हो गया है। Ibou Konate, Ibrahima Konate Newcastle match के लिए ही इज सस्पिशियस, मतलब शायद से अवेलेबल नहीं होंगे वो Newcastle के मैच के लिए। एक मस्कुलर इंजरी है, जैसे कि Klopp ने कल अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कंफर्म किया कि Ibou Konate has suffered an injury in the training and in one of the training sessions, और वो शायद अवेलेबल नहीं होंगे। ये सिर्फ मैंने नहीं, uh, बहुत सारे लोगों ने इस चीज़ के बारे में बात की थी कि हम वर्कलोड एक प्लेयर के ऊपर बहुत ज़्यादा डाल रहे हैं। uh, इसके हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखे हैं, जैसे फैबिनियो का आप लास्ट सीजन का फॉर्म देखो, अम, दूसरे प्लेयर्स का आप फॉर्म देखो, अ, एक कुछ हद तक ट्रेंट, मतलब आप राइट बैक पे बस खिलाए जा रहे हो, खिलाए जा रहे हो। Yes, he is a brilliant player, Konate is a brilliant player, मगर आप यू आर ओवर एक्सर्टिंग। तो Konate अब, अब, अब शायद अगर वो अवेलेबल नहीं रहते हैं तो it is a big concern, क्योंकि आपके सेंटर बैक में जो दूसरे ऑप्शंस हैं, मैटिप जो है वो ही is past his prime, जैसे हमने पहले बोला है। गोमेज अगेन इंजरी के बाद उनके बहुत सारे कंसर्न्स रहे हैं, वो सेम सॉलिडिटी वो प्रोवाइड नहीं कर पाते हैं। बट, अ, आप इस कंडीशन में हैं कि आपको अब शायद से वापस you know मैटिप को आप देखोगे या गोमेज को आप देख सकते हो, अ, सेंटर बैक के रोल में। ये, अम, इनएविटेबल है। अ, मुझे कोई मेडिकल एक्सपर्ट होने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई मेडिकल एक्सपर्ट होने की ज़रूरत नहीं है। जो आप देख रहे हो जिस तरह की फुटबॉल हम खेलते हैं, इंटेंस स्टाइल, वहाँ पे, अ, जिस तरह के ये इंजरीज हो रहे हैं मस्कुलर, ये बहुत कॉमन है। और खास करके Konate के केस में अगर वो स्पेसिफिक पोजीशन की बात की जाए तो क्या होता है, Konate जो है वो ट्रेंट के नए रोल के वजह से वो राइट में भी कवर प्रोवाइड करते हैं। As and as someone who is big, मतलब वो physically he is a, he is imposing, tall हैं, चौड़े प्लेयर हैं। ऐसे प्लेयर्स को जब आप ज्यादा भगाओगे तो उनको इंजरीज होती ही हैं, और वही हुआ है। और इसमें सबसे ज्यादा जो स्ट्रेस देने वाली बात है, सबसे ज्यादा जो टेंशन देने वाली बात है, उस वो ये है कि Klopp ने ये बोला है कि कोई रिटर्न डेट नहीं है। और मैं अभी हंस रहा हूँ, लेकिन मैं इस ये this is more of a giving up वाली हंसी, क्योंकि यार देखो, जब भी आप पिछले 2-3 साल का डेटा उठा के देख लो, जब भी Klopp ने बोला है कि कोई रिटर्न डेट नहीं है, नहीं पता है प्लेयर कब वापस आएगा, तो कभी-कभी ऐसे 4-5 महीने भी प्लेयर बाहर रहे हैं। And I am scared to death कि अगर ये केस नहीं हो जाए konate के केस में, because otherwise तो हम बहुत ही ज्यादा वीक हैं। मिडफील्ड की तो हम बात कर ही रहे थे, यहाँ पे हम सेंटर बैक में भी बहुत ज्यादा वीक हो गए क्योंकि आपके लिटरली सिर्फ वैन डाइक बचे हैं। Now van Dijk पे भी हम आते हैं। देखिए वैन डाइक हिमसेल्फ, उनका लास्ट सीजन बहुत अच्छा नहीं रहा था, उसका रीजन भी एक था कि वो इंजरी से वापस आए थे। और रॉबर्टसन जो है वो अभी जो बॉक्स मिडफील्ड हम खेलने की कोशिश कर रहे हैं उसमें ऑलमोस्ट एक क्वासी सेंटर बैक के जैसा हम यूज करते हैं रॉबर्टसन को, वो रोल रॉबर्टसन ऐसा लग नहीं रहा है कि वो फिट हो रहे हैं उस रोल के लिए। He looks weird in that role और उसकी वजह से वैन डाइक को स्ट्रेच करना पड़ रहा है लेफ्ट साइड में भी वाइड और सेंट्रली तो करना ही पड़ रहा है। सो, ये जो आप वर्कलोड की बात कर रहे हो ना, ये वैन डाइक के ऊपर भी हो रहा है एज we speak, because हमारे पास कवर नहीं है और हम जबरदस्ती कुछ प्लेयर्स को वहां पे खिलाए जा रहे हैं। लेफ्ट पे हमारे पास एक सिमिकास है जो शायद से मे बी अब तभी हमको देखने को मिलेगा जब इंजरी होगी, या मतलब होपफुली नहीं हो, मगर वैसा लग रहा है। तो ये जो इंजरी बार-बार हो रही है, खास करके आपके क्रिटिकल पोजीशंस में, सेंटर बैक हो गया, आप लेफ्ट की बात कर लो, सेंटर मिडफील्ड की बात कर लो, तो it is workload related, muscular injury है। ये ऐसा नहीं है कि आप मतलब आपको कोई इम्पैक्ट इंजरी हो गई, आपका पैर टूट गया, आप कहीं फंस गए, गिर गए, वो नहीं है। This is all workload related injury और ये सरप्राइजिंग नहीं है। Now coming to Klopp के कमेंट्स, अब klopp ने कल एक बहुत बड़ी अजीब सी बात बोली कि in an ideal world we could have six seven eight defenders, but at the moment we are covered and Quansah is a great talent. यार देखो, I will always defend Klopp, but ये स्टेटमेंट बड़ा अजीब सा लगा मुझे, क्योंकि आप ये नहीं बोल सकते कि आप वहां पे कवर्ड हो। आप भले आप ये बोल सकते हो कि मतलब आप फेथ रख सकते हो कुछ प्लेयर्स में। आ, क्या मैटिप वो प्लेयर है? मेरे हिसाब से तो नहीं है। अब if he proves me wrong tomorrow then I will be the happiest, but मुझे नहीं लगता है कि मैटिप अब वो सेम प्लेयर हैं कि आप उनके उनको newcastle जैसी टीम के साथ उतारो जो कि एक टाइटल एस्पिरेशन के लिए रेडी टीम लग रही है। दूसरी बात, अब klopp ने आज भी कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं कि it is to the effects of की बात कि भाई हमारे हाथ में जो है हम वो करते हैं, बट हमारे आर मीन्स आर लिमिटेड. देखो यार, और इसमें मैं पर्सनल ओपिनियन दूंगा, जरूरी नहीं है कि हर हर कोई आदमी इस पर्सनल ओपिनियन से अग्री करे, बट मेरा पर्सनल ओपिनियन देखो यार, और मैंने कई बार बोला है कि klopp ने डिसीजंस कुछ कुछ गलत लिए हैं और बहुत बार डिसीजंस ऐसे लिए हैं जो लेने पड़े क्योंकि आपके पास ऑप्शन नहीं था, राइट? बट यहाँ पे तो क्लॉप यार, मतलब आप एक जो प्लेयर्स थे, आपके कोर प्लेयर्स थे, वो आपकी साइकिल पूरी हो गई है एंड क्लॉप ओपनली बोल रहे हैं कि I would obviously like to have more, I don't get what I want. यहाँ पे फंड्स अवेलेबल कर देने चाहिए, ये तो मतलब बड़ी ऑब्वियस सी बात है, ये तो हर कोई बोल रहा है और समझी बात है। काफी कंफ्यूजिंग है, राइट? काफी कंफ्यूजिंग है क्योंकि एक टाइम पे हम 110 मिलियन बिड करने के लिए रेडी थे काइसेडो के लिए, अब वो आया नहीं आया वो अलग बात है, बट वो money should be available, right? आपने डुकूरे का नाम सुना है, आपने बीच में एक दो प्लेयर्स आंद्रे, आंद्रे का नाम सुना है, ये ये सारे प्लेयर्स जो हैं, सेंटर बैक की तो खैर बात ही ठंडी पड़ गई है, उसके ऊपर बाद में आएंगे, ये सब जो मिडफील्ड की बात पहले कर लेते हैं। तो ये सब जो नाम सुने, ये प्लेयर्स, ये पैसा जो फंड है वो कहाँ गया? इट इज वेरी कंफ्यूजिंग कि आप, इट्स लाइक अ, आप बोल रहे हो कि आपने पहले 110 मिलियन बिड किया, वो प्लेयर, दोनों प्लेयर फॉर व्हाटएवर रीजन आपको नहीं मिले, फिर आप आके बोल रहे हो, आप तो नहीं, मतलब बेसिकली क्लॉप बोल रहे हैं कि ओनर पे तो मैं इसके बाद आऊंगा, खैर अब आप बोल रहे हो कि we have to live within our means, तो डिस्कनेक्ट है क्योंकि वो 110 मिलियन में से आपने सिर्फ 13 मिलियन खर्च किया है एंडो के ऊपर, बाकी का पैसा कहाँ गया? Where is the rest of the money? I don't think anybody can answer that question, at least मेरे पास तो इस सवाल का कोई जवाब नहीं है। Now coming to the owners, यार देखो मैं एक चीज हमेशा बोलता हूँ कि हम लोग इंटरनेट पे चाहे जितना हल्ला मचा लेना, जब तक लोकल्स इन्वॉल्व नहीं होंगे, जब तक दे डोंट द ओनर्स, जब तक वो पिंच फील नहीं करेंगे, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप जॉन हेनरी की बात कर रहे हो यार, वो इंसान सीजन में एक बार या कभी-कभी दो सीजन में एक बार मैच देखने के लिए आते हैं। अभी वो जो मैच देखने आए थे, इतना हल्ला हंगामा मचा कि यू नो काइसेडो के इसके ऊपर आए हैं और ये है और वो है। बाद में पता चल गया मेन स्टैंड में वो जो कंपनी थी जो मेन स्टैंड बना रही थी वो बैंकरप्ट हो गई थी, उसका रिलेटेड कुछ था, उसके लिए वो आए थे, अदरवाइज उनको ट्रांसफर से कोई मतलब नहीं है, राइट? तो अभी एट दिस पॉइंट मतलब मैं ओनर से यही बोल, यार देखो आप क्लॉप को ब्लेम जरूर कर सकते हो और ऐसा मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि क्लॉप ने कोई गलती नहीं की है, मगर यहाँ पे this is like an owner who is just not interested. मैं मतलब इस चीज को और किसी तरीके से पता नहीं, मैं देख नहीं पा रहा हूँ। ये एक, ये एक ओनर है जिसको पड़ी ही नहीं है कि क्या हो रहा है क्लब में और क्या होगा क्लब में। ही सेज कि money will be made available, एक दो बार उन्होंने इसके पहले स्टेटमेंट्स दिए, एक दो बार सॉरी वॉरी बोला है, जो भी बोला है, बट um, उसका कुछ इफेक्ट नहीं निकला है। अब कुछ लोग बोले हैं कि बस मगर आपने सोबोस्लाई खरीदा, मगर आपने मैकेलिस्टर खरीदा। अरे बट आपके पास 50, जो आपने 35 मिलियन सोबोस्लाई के, मैकेलिस्टर पे लगाया, 60-65 मिलियन जो भी आपने सोबोस्लाई के ऊपर लगाया, 100 मिलियन में से 53 मिलियन तो आपके पास वापस आ गया।
फबीनियो को बेच के और हेंडरसन को बेच के, तो वो पैसे कहाँ हैं? Where will you, when will you reinvest? Is it, ये भी नहीं बोल रहा है कोई कि नहीं आवर बिजनेस इज डन, वो भी बहुत क्लब्स आके बाहर बोलते हैं। आप एंडो को लेके आए हो, with all due respect to Wataru Endo, I like the player as a backup, but he can not be our, you know main DM option. अगर आपको मतलब टाइटल की बात तो छोड़ दो, अगर आप टॉप फाइव में भी आना चाहते हो, चैंपियंस लीग अगले साल खेलना चाहते हो, तो उसके लिए भी he is, I don't know how much faith to place in him. क्योंकि अगर आप अपने आसपास देखो, Rodri for Manchester City, Declan Rice for Arsenal, Casemiro for Man United, Yves Bissouma Tottenham Hotspur, right? Tottenham Hotspur को तो लोग बोल देंगे कि यार इनको तो ये तो नहीं फिनिश कर पाएँगे, चेल्सी ने काइसेडो लिया है, राइट? तो आपके पास इन सबसे इंफीरियर ऑप्शन है, तो और भी अगर मैं प्लेयर्स ऐड कर दूँ तो उनसे भी इंफीरियर ऑप्शन है आपके पास। सो एंड डीएम की पोजीशन कितनी इंपॉर्टेंट होती है वो मतलब बोलना जरूरी नहीं है। खैर ये ये सब बातें डेजा वू जैसा लगता है मेरे को भी खुद बोल के कि मैं कितनी बार एक ही चीज बोलते रहूँ। यार देखो ओनर्स, आई पर्सनली फील कि जब तक लोकल्स इन्वॉल्व नहीं होंगे ना, तब तक I don't think there is anything that can the owners, उसमें कोई चेंज होने वाला है, क्योंकि उनको फर्क नहीं पड़ता यार। आप लिखते रहो ट्वीट, आप करते रहो वीडियो, आप करते रहो लाइव, आप चिल्लाते रहो, उनको फर्क नहीं पड़ता है। उन्होंने डिस्प्ले किया है पिछले कुछ साल से। बट एटलीस्ट जो अपॉइंटमेंट्स होती हैं, आप, आप जो डायरेक्टर ऑफ फुटबॉल होता है, क्लॉप ने तो माइक गॉर्डन को नहीं भगा दिया ना, क्लॉप ने तो माइकल एडवर्ड्स को नहीं भगा दिया ना। ये एक जो चीज है कि क्लॉप का पावर इंक्रीज हो रहा है, क्लॉप का पावर इंक्रीज हो रहा है, अरे यार हो सकता है क्लॉप का पावर इंक्रीज हो रहा हो, बट क्लॉप तो आके बोल रहा है ना कि मुझे और ट्रांसफर्स चाहिए। तो आप मतलब do you not see the dichotomy in that, in that whole argument? जो लोग बोलते हैं कि क्लॉप ने ही ड्रोव माइकल एडवर्ड्स आउट और ही ड्रोव एक्स पर्सन आउट, फिर वो क्यों, फिर वो बोल रहा है मुझे ट्रांसफर्स चाहिए, right? So it is, it is very confusing. And मैं Newcastle के मैच का प्रीव्यू तो हम लोग ठीक है, हम लोग डिस्कस कर लेंगे, वो तो हम लोग कल बात करेंगे ही, मगर अगर आप ये पूरा सिचुएशन देखो, बड़ा कंफ्यूजिंग सा माहौल क्रिएट हो गया है। This is not, this is one of the worst I felt in a long time, जब से jurgen klopp मैनेजर बने बिफोर अ सीजन स्टार्ट्स, और जबकि हम एक मैच जीते हैं, एक मैच ड्रॉ हुआ है। स्टैमफोर्ड ब्रिज पे जाके मैच ड्रॉ कर लेना कोई बहुत बुरा रिजल्ट नहीं है, लेकिन ठीक है। You look at this and it does not fill you with a lot of confidence. So uh, honestly, I don't know what to make of it, क्योंकि Klopp के जो statements हैं वो, uh, मतलब as a, as a, as someone who really respects Klopp, uh, it It makes you feel sorry for him also थोड़ा कि यार मतलब इस बंदे ने आपको हर कुछ जिता दिया, आप इसको थोड़ा सा तो बैक कर सकते हो। And at and at same point आपको लगता है कि यार if you talk about it, अगर मुझे आज भी लगता है अगर क्लॉप ओपनली बात कर लेना इसके बारे में कि नहीं I am not being backed by the owners as much, उनका जितना ओहदा है ना, उनका जितना स्टेटस है ना लिवरपूल फैन बेस में, I think the owners will be pressurised. So लेकिन बड़ा कंफ्यूजिंग सा माहौल है कि क्या होगा सीजन में, हम किसी को ला पाएंगे नहीं ला पाएंगे। डुकुरे की बात एकदम से ठंडी हो गई है, एंड्रे की बात एकदम से ठंडी हो गई है, सेंटर बैक तो कोई बात ही नहीं कर रहा है, and you know how weak we are in in that centre back position. So it's it's a bad situation and कल बहुत बड़ा मैच है, उसमें क्या होगा uh, वो बोलना बड़ा मुश्किल है। तो यार वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। आप लोग बताइए कमेंट सेक्शन में what have you made of Klopp statements, what are you making of Konate की injury. I am really hoping यार ये लॉन्ग टर्म इंजरी नहीं हो, क्योंकि जब भी, भी अभी ऑफ लेट क्लॉप ने बोला है कि कोई रिटर्न डेट डिसाइडेड नहीं है एक प्लेयर का, it is not turned out to be very good for us. So I am really hoping कि ऐसा कुछ नहीं है इस केस में एंड वी सी कोनाटे जल्दी से जल्दी वापस आते हुए। बाकी तब तक के लिए एंजॉय करिए फुटबॉल, देखिए वीकेंड पे। कल हम आपसे मिलेंगे वॉच अलोंग पे और कल एक और वीडियो आएगा उसमें भी हम लोग बात कर लेंगे। Until then take care of yourselves. अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दिए, चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो go ahead and hit the subscribe button. We'll see you very very soon. Until then take care and remember one thing, Reds.